Hello everyone, welcome to our YouTube channel. I am Sachin, your English educator. कल हमने class-6th का chapter number 3 Taro, Taro's Reward पढ़ा था। इस चैप्टर के फर्स्ट पार्ट में हम, हमने पढ़ा था कि एक यंग वुडकटर होता है जिसका नाम होता है टैरो। वो अपने फादर और मदर के साथ एक पहाड़ी पर रहता था। वो बहुत ही थॉटफुल सन था, यानी कि बहुत लविंग सन था, अपने पेरेंट्स की बहुत रेस्पेक्ट करता था, उन्हें बहुत प्यार करता था और उनकी हर इच्छा को पूरा करने के लिए वो हमेशा तैयार रहता था। और हम लोगों ने देखा था कि वो एक दिन उसके फादर कहते हैं कि मेरे को फाके चाहिए। फाके is a soup in in Japanese. उसके फादर ने कहा कि मेरे को फाके चाहिए ताकि मेरी हड्डियाँ जिससे गर्म रह सकें, लेकिन वो बहुत ही एक्सपेंसिव ड्रिंक, ड्रिंक था जो उन्हें इजीली अवेलेबल नहीं हो पा रहा था। इसलिए टैरो ने डिसाइड किया कि वो बहुत मेहनत करेगा और अपने फादर के लिए वो फाके लेकर आएगा। एक दिन वो जब लकड़ियाँ काट रहा था जंगल में तो उसे एक आवाज़ सुनाई दी। उसने सुना, उसे एक झरने की आवाज़ सुनाई दी कि किसी पहाड़ से झरना बह रहा है। और जैसे ही वो उस झरने के पास पहुंचा, उसने देखा, उसने जब वो झरने से पानी पिया तो उसे महसूस हुआ कि वो पानी नहीं, वो क्या था, वो वही फाके था जो उसके फादर को चाहिए था। यहाँ तक हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा था इसके, आज हम नेक्स्ट पी नेक्स्ट पढ़ रहे हैं। Taro's quickly filled the pitcher he had with him and hurried home. जैसे ही उसको वो फाके मिला था, यानी कि झरने वाला फाके मिला था, उसने उसके पास जो मटका था, पिचर होता है a pot usually made up of mud, यानी कि मिट्टी से बना हुआ जो मटका था, बर्तन था उसके पास, उसने उसको जल्दी ली, जल्दी से भरा एंड हरिड होम, और जल्दी से अपने घर चला गया। The old man was delighted with the sake. Delighted होता है एक्सट्रीमली हैप्पी। और अपने फादर को वो ड्रिंक दी जब उसने, उसके फादर को वो ड्रिंक बहुत ही अच्छी लगी और वो बहुत ज़्यादा खुश हुआ उसे पाकर। After only one swallow of the liquid, he stopped shivering and did a little dance in the middle of the floor. Swallow होता है घूंट। उसने जैसे ही उस फाके की एक घूंट भरी, यानी कि उस डिलीशियस फाके की एक घूंट भरी, उसका शिवरिंग, शिवरिंग होता है कांपना, और उसका कांपना जो है बिल्कुल बंद हो गया। And did a little dance in the middle of the floor, और वो इतना ज़्यादा खुश हुआ कि वो फ्लोर के बीच में डांस करने लगा। That afternoon a neighbour stopped by for a visit. और उस, और उसी दोपहर को क्या हुआ, एक पड़ोसी उनके घर आया।
Taro's father politely offered her a cup of the sake. और टैरो के फादर ने पोलाइटली, पोलाइटली होता है नम्रतापूर्वक यानी कि काइंडली, उसके फादर ने उसको एक बहुत ही प्यार से फाके का एक कप दिया। The lady drank it greedily, जो लेडी नेबर आई थी उनके घर, उसने उसको ग्रीडली होता है लालच से, यानी कि इस वे में कि वो और चाहती थी, यानी कि उसने जल्दी से पी लिया ताकि ये मेरे को एक कप और ऑफर कर दे, इस वे में उसने उसे जल्दी से पी लिया। And thank the old man, और उस ओल्ड मैन को, बूढ़े आदमी को उसने thank you कहा for the sake. Then Taro told her the story of the magic waterfall, और फिर उसके बाद टैरो ने उस लेडी को उस मैजिक वाटरफॉल, उस झरने की कहानी बताई जो क्या देता है, फाके। Thanking them for the delicious drink, उस she left in a hurry, उसने टैरो को उस डिलीशियस ड्रिंक के बारे में, उस स्वादिष्ट के ड्रिंक्स के लिए thank you कहा और वो जल्दी से वहाँ से चली गई। By nightfall she had spread the story throughout the whole village, और रात होते होते उसने पूरे गांव में ये स्टोरी जो है फैला दी कि टैरो को क्या मिला है, एक magical fountain. That evening there was a long procession of visitors to the woodcutter's house. Procession होता है जुलूस, यानी कि लोगों का बड़ी भ-, बड़ी मात्रा में इकट्ठे होकर चलना, और बहुत ज़्यादा लोग वुडकटर यानी कि टैरो के घर पहुँचे। Each man heard the story of the waterfall, हर एक आदमी ने उस वाटरफॉल की स्टोरी को सुना। And took a sip of the sake, और एक एक घूंट का फाके की ली वहाँ पर टैरो के घर, क्योंकि टैरो बहुत ही अच्छा इंसान था, जो भी उसके घर आता वो क्या करता था, उसको वही फाके ड्रिंक पिलाता था और उस कहानी को सुनाता था मैजिकल फाउंटेन की। In less than an hour the pitcher was empty, और एक घंटे में, मात्र एक घंटे से भी कम में वो पूरा का पूरा बर्तन जो है खाली हो गया। Next morning Taro started for work even earlier than the morning before. अगली सुबह टैरो जो है जिस टाइम, जिस वक्त वो डेली जाता था उससे भी पहले वो अपने काम पर चला गया। He carried with him the largest pitcher he owned. उसके घर में जो भी सबसे बड़ा बर्तन था वो अपने साथ उस बड़े बर्तन को ले गया। For he intended first of all to go to waterfall. Intended होता है प्लान्ड, यानी कि पहले से उसने जो प्लानिंग कर रखी थी, वो क्या प्लानिंग कर रखी थी कि वो जाते ही उस बड़े मटके को भर के लाएगा। वो सबसे पहले जंगल में जाते ही वाटरफॉल के पास गया उस मटके को भरने के लिए। When he reached it, जब वो वहाँ पहुँचा, he found to his great surprise all his neighbours there. उसने पाया कि उसके सारे के सारे नेबर्स जो हैं वो पहले से वहाँ मौजूद थे। They were carrying pitchers, jars, bucket, anything they could find to hold the magic sake.
उसने देखा कि वो अपने साथ क्या लाए थे, मटके, जार्स, बकेट्स, बाल्टियाँ, जो भी उनके घर आ, मिला उन लोगों को उस मैजिक फाके को स्टोर करने के लिए, वो सभी ऑब्जेक्ट वो लेकर आए थे। Then one villager knelt and held his mouth under the waterfall to drink. और तब एक विलेजर नेल्ट, वो पीछे नीलिंग वर्ड आया था, उसी की सेकंड फॉर्म है नेल्ट, घुटनों पर बैठना। Then one villager knelt and held his mouth under the waterfall to drink. और एक आदमी घुटनों पर बैठा और वाटरफॉल की तरफ अपना माउथ लेके गया उस फाके को पीने के लिए। He drank again and again then and then shouted. उसने बार बार उस पानी को पिया, यानी कि उस फाके को पिया, एंड then shouted, और वो ज़ोर से चिल्लाया, एंग्रीली, गुस्से में चिल्लाया, वाटर, नथिंग बट वाटर, कि पानी और सिर्फ पानी। Others also tried but there was no फाके, ओनली कोल्ड वाटर। उस आदमी ने जैसे ही उस लिक्विड को पिया, उसने ज़ोर से चिल्लाया कि ये बस पानी है और कुछ नहीं, फाके नहीं है ये, ये क्या है, पानी। और एक एक करके सब ने वहाँ पर उस लिक्विड को पिया और सबने क्या कहा, this is not फाके, this is only a cold water. यानी कि उनको क्या मिला, केवल कोल्ड वाटर, उनको फाके नहीं मिला। We have been tricked shouted the villagers. हम छले गए हैं। ट्रिक्ड होता है छलना, चीट करना। लोगों ने, लोग चिल्लाए कि हमारे साथ धोखा हुआ है। वेयर is टैरो, कहाँ है Taro? Let us drown him in this waterfall, चलो उसको इसी वाटरफॉल में डुबोते हैं। But Taro had been wise enough to slip behind a rock when he saw how things are going. लेकिन टैरो उन सबसे समझदार था, वो पहले से ही एक रॉक, एक चट्टान के पीछे छिपा हुआ था जब ये सब हो रहा था, और वो उस चट्टान के पीछे से सब कुछ होता हुआ देख रहा था। He was nowhere to be found, वो उनको कहीं नहीं मिलने वाला था। Muttering their angers and disappointed, muttering होता है गुस्से में बड़बड़ाना, यानी कि स्पीकिंग अनक्लियरली, कुछ भी अच्छे से समझना है उसको हम बोलते हैं muttering. Muttering their anger and disappointed, disappointment, disappointment होता है निराशा, hopeless. Muttering their anger and disappointment the villagers left the place one by one. और गुस्से में बड़बड़ाते हुए और निराश होकर वो लोग, वो गांव वाले एक एक करके वहाँ से जाने लगे। Taro came out from his hiding place. Taro फिर वहाँ से बाहर आया जहाँ वो छुपा हुआ था। वॉज इट ट्रू, क्या ये सही है? ही वंडर्ड, वो बहुत हैरान हुआ। वंडर्ड का मतलब होता है सरप्राइज। उसे, उसे भी यकीन नहीं हो रहा था कि वो लिक्विड वाकई में, अ, फाके था या वाटर था। Was the sake a dream क्या वो फाके एक सपना था बस? Once more he caught a little liquid in his hand और फिर उसने क्या किया? एक बार दोबारा से उस फाके को अपने हाथों में लिया, उस लिक्विड को अपने हाथों में लिया। He thought a little liquid his hand he caught a little liquid in his hand and put into his lips और अपने लिप्स को टच किया, यानी कि पीने की कोशिश की। It was the same fine sake और वो वही फाके मिला उसे जो उसने पहले पिया था। To the thoughtful son the magic waterfall gave the delicious sake to everyone else it gave only cold water और उस थॉटफुल सन यानी कि उस लविंग सन यानी कि वो उस ओनर्ड सन जो अपने पेरेंट्स की बहुत रेस्पेक्ट करता था, केवल उसी के लिए वो फाके, वो फाउंटे वाटरफॉल जो है डिलीशियस फाके दे रहा था और बाकी लोगों के लिए वो सिर्फ कोल्ड वाटर दे रहा था। The story of Taro and his magic waterfall reached the emperor of Japan. Taro और उसके वाटरफॉल और उसके चमत्कारी वाटरफॉल, जादुई वाटरफॉल की कहानी कहाँ तक पहुँची? जापान के राजा तक। एम्परर होता है राजा। He sent for the young woodcutter उसने बुलावा भेजा किसके लिए? यंग वुडकटर के लिए, यानी कि उसने टैरो को बुलाया। And rewarded him with twenty pieces of gold for having been so good and kind और उसे इनाम दिया बीस सोने के सिक्के, और उसे इनाम में बीस सोने के सिक्के दिए for having been so good and kind इतना अच्छा और इतना दयालु इंसान होने के लिए उसने जो है ट्वेंटी गोल्ड पीसेस दिए। Then he named the most beautiful fountain in the city after Taro और उसके शहर में जो ब्यूटीफुल माउंटेन था, यानी कि उस एम्परर के शहर में जो ब्यूटीफुल माउंटेन था, उसका नाम उसने टैरो के नाम पर रख दिया। This said the emperor और एम्परर ने ये ऐसा इसलिए किया was to encourage all children to honour and obey their parents. Encourage का मतलब होता है प्रोत्साहन करना, टू गिव होप और कॉन्फिडेंस। यानी राजा ने ऐसा इसलिए किया ताकि लोगों को हौसला मिले, प्रोत्साहन मिले, सभी बच्चों को प्रोत्साहन मिले, टू ऑनर यानी कि to give respect and obey, to follow order, ताकि वो सब जो है अपने माता पिता का सम्मान कर सके और उनके द्वारा बताई गई बातों का पालन कर सकें, यानी कि उनके सभी रूल्स को ओबे कर सके। So this is all about our story. I hope you will understand. इसलिए हमें भी जो है टैरो जैसा ही बनना चाहिए, अपने माता पिता की, अपने पेरेंट्स की बहुत रेस्पेक्ट करनी चाहिए और उनके सभी ऑर्डर्स को मानना चाहिए। So this is all about our story. If you are new to our channel, please subscribe and like the.